English में डाउट दोस्तों तो ज्वाइन कीजिए मुझे। मेरा नाम है Yash, मैं रिपेयर करूंगा आपके इंग्लिश के डाउट्स हिंदी में। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल English Workshop में। English Workshop में आज हम करते हैं Phrasal Verbs lay पर बनी। तो शुरू करते हैं आज का सफर। तो topic का नाम रहेगा Phrasal Verbs lay। तो ले हमारी वर्ब होती है और ये होती है फर्स्ट फॉर्म, और इसकी सेकेंड फॉर्म होती है लेड, और थर्ड फॉर्म भी होती है लेड। तो आज हम डिस्कस करेंगे Phrasal Verbs lay पर बनी, जिसकी तीन फॉर्म्स है ले, लेड और लेड। अगर आप जानना चाहते हैं Phrasal Verb की डेफिनेशन तो उसके लिए आपको एक वीडियो देखनी पड़ेगी, phrase, phrasal verb, idiom phrase और प्रोवर्ब पर बनी। बाकी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ये वीडियो, इसका लिंक डाल दूंगा, आप देख सकते हैं। बाकी हम आगे बढ़ते हैं। तो वर्ब है ले, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है लिटाना या बिछाना। तो पहला Phrasal Verb lay into somebody, किसी पर किसी वस्तु से या शब्दों से हमला करना, प्रताड़ित करना। To attack somebody with something or words, to criticize angrily. Sanju को उसकी मम्मी ने लापरवाही और समय बर्बादी के लिए डांट मारी। Sanju's mother laid into him for carelessness and wasting time. किसी ने न सिर्फ उसको लूटा परंतु चाकू से हमला भी किया। Someone not only robbed him but also laid into him with a knife. Babli इतने गुस्से में थी कि बिना बात के मुझ पे बरस पड़ी। Babli was so angry that she laid into me with no apparent reason. Lay in या up something, भविष्य के लिए संचय करना, बचाना, जोड़ना। To collect or store something for future, ताकि भविष्य में उसका इस्तेमाल कर सकें। अच्छा होगा कि हम कुछ खाने का सामान बचा लें क्योंकि कर्फ्यू लग सकता है। We had better lay in some food supplies for the curfew may be imposed. मेरे दादा दादी ने वक्त रहते काफी सामान जमा कर लिया बुरे वक्त के लिए। My grandparents laid up enough stuff timely for rainy days. अगर हमने कुछ राशन बचाया होता तो वह समय ना देखना पड़ता। If we had laid in some ration, we wouldn't have had to see that time.
Lay up, बीमार होने के कारण बिस्तर पर ही रहना। To be forced to stay in bed for some illness. दो सप्ताह से उसने बुखार के कारण बिस्तर पकड़ा हुआ है। She has laid up with a fever for two weeks. Sharma ji का अभी अभी ऑपरेशन हुआ है और इसलिए वे बिस्तर पर हैं। Mister Sharma has just had an operation and therefore he has laid up now. मुझे और कितने दिन बिस्तर पर रहना पड़ेगा? How many days more shall I have to lay up? Lay off somebody something, किसी से कोई कार्य छोड़ने के लिए कहना या कोई कार्य करना बंद करना। To tell somebody to stop doing something और to stop doing something. मुझे बख्शो और इस मामले में मेरा नाम मत घसीटो। Lay off me and don't drag my name in this matter. अगर तुम बहाने बनाना छोड़ दो तो तुम्हारी तरक्की जल्दी हो सकती है। If you lay off giving excuses, you may soon get promoted. क्या तुम दस दिनों के लिए बासी और मसालेदार खाना छोड़ सकते हो? Can you lay off junk and spicy food for ten days? Next, lay off का मतलब ले ऑफ समबडी, काम की कमी के कारण किसी को काम या नौकरी से निकालना। To stop employing somebody because there is not enough work. Factory के लगभग 200 मजदूरों को निकाल दिया गया है। Around 200 workers at the factory have been laid off. Corona के इस दौर में लाखों लोगों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। Millions of employees have had to be laid off in this corona time. Company ने खजांची के साथ साथ तीन बाबुओं को निकाल दिया है। The company has laid off the cashier as well as three clerks. Lay out somebody something, किसी को मारकर बेहोश करना। To make unconscious by hitting. कल रात एक सिपाही को मारकर बेहोश कर दिया और दूसरे का पता नहीं चला। One of the soldiers was laid out and the other was missing. फैला कर रखना, टू स्प्रेड समथिंग। सभी बच्चों ने अपने अपने थैले डेस्क पर फैला कर रख दिए। All the children laid out their bags on their respective desks. पैसा खर्च करना, टू स्पेंड मनी। कुछ लोग जिंदगी भर पैसा जमा करते रहते हैं परंतु उसे खर्च कोई और करता है। Some people lay up money throughout their life but someone else lays the money out, उसी पैसे को। तो ये थे कुछ एक Phrasal Verbs lay पर बने हुए।
सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं और इस topic से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या सजेशन हो तो आप comment section में लिख सकते हैं, मैं उनके जवाब दूंगा। और नई topic के साथ नई क्लास में फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए have a nice time.